का निर्माण करने लगे हैं। कोई राकेट पे बैठा दिया है गणेश जी को। दंत है वो छोटा होना चाहिए और बाएं तरफ की वैसे शुद्धता जो है सात दिन के बाद होता है शरीर का। अगर आप प्रतिमा नहीं ला सकते हैं, सक्षम नहीं है मिट्टी की प्रतिमा लाने में।
नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल में आपका स्वागत है। आज हमारे साथ हैं आचार्य रितेश पांडे जी, डबल एम ए साहित्य एंड ज्योतिषी।
नमस्कार, जय श्री राम।
नमस्कार, कैसे हैं आप?
मैं ठीक हूँ।
दोस्तों आज हम बात करेंगे Ganesh Chaturthi के बारे में। जैसा कि आप सब जानते हैं अगले महीने से Ganesh Chaturthi आने वाली है, तो आप लोगों के हमारे पास बहुत सारे सवाल आए जो, जिनका हम चाहते हैं कि आचार्य जी से उनका एक परफेक्ट आंसर हम निकालें आपके लिए। तो रितेश जी, सबसे पहले सवाल ये आता है कि Ganesh Chaturthi क्यों मनाया जाता है?
देखिए, आप सभी जानते हैं कि Ganesh Chaturthi का जो पर्व है वह भगवान गणपति के जन्मोत्सव के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। माता पार्वती और भगवान शिव से उत्पन्न गणेश जी का जो जन्मोत्सव है वह भाद्रपद माह के शुक्ल पक्ष की चतुर्थी तिथि का जन्म है। और दूसरी जो पौराणिक कथा है वह यह है कि किसी कारणवश भगवान शिव ने अज्ञातवश गणेश जी का सर जो है क्रोध में अलग कर दिया था। फिर पार्वती जी के नाराजगी के कारण पुनः Ganesh Chaturthi के दिन ही शिव जी ने हाथी का बच्चे का सर लाके गणेश जी के मस्तक से जोड़ा था। तो ये दो कारण हैं जिसके कारण हम लोग Ganesh Chaturthi का पर्व बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाते हैं।
दूसरा सवाल ये है कि जैसे टीयर वन सिटीज़ हैं, जैसे दिल्ली, मुंबई, बैंगलोर, इसमें कई बार ये होता है कि हम इतने बिजी रहते हैं, तो कितने दिन के लिए हम गणपति जी को, बप्पा को घर पे लेके आएँ?
जी। जी जी।
क्या हमारे शास्त्र क्या कहते हैं इसके बारे में?
देखिए, शास्त्र मत तो विधान ये है कि कम से कम गणेश जी को दस दिन रखना चाहिए घर में। लेकिन इस समय सबके पास समय का अभाव है, सबको अपनी गृहस्थी चलानी है, सब ड्यूटी वाले हैं, पत्नी भी पति भी, बच्चों को स्कूल जाना है। तो ऐसे में अगर किसी के पास समय नहीं हो तो वो एक दिन, डेढ़ दिन, तीन दिन, पाँच दिन, सात दिन गणपति जी को लाके घर पर रख सकते हैं। वैसे शास्त्र मत दस दिन का विधान बताया गया।
अच्छा, तो जो मूर्ति वगैरह हम लेके आएंगे तो वो किस टाइप की मूर्ति होनी चाहिए?
देखिए, मृण्मयी, मृण्मयी मतलब मिट्टी की प्रतिमा हो तो बहुत उत्तम है। या अगर आप प्रतिमा नहीं ला सकते हैं, सक्षम नहीं है मिट्टी की प्रतिमा लाने में, तो घर पे अगर आप धातु की प्रतिमा रखें, सोने की, चांदी की, अष्टधातु की, तो उसी प्रतिमा को Ganesh Chaturthi वाले दिन शुभ मुहूर्त में पंचामृत से स्नान करके भी उनकी पूजन अर्चन कर सकते हैं। नहीं तो अगर मिट्टी की प्रतिमा लेके आते हैं तो उनकी आप विधि विधान पूजन कीजिए।
इसमें हमें इस चीज़ का भी ध्यान रखना पड़ेगा कि जो गणेश जी का जो सूंड है वो बाईं तरफ हो या दाईं तरफ हो, इसका क्या?
देखिए, दाहिने तरफ सूंड हो तो उत्तम माना गया है और ये हमेशा ध्यान रहे उनके दाहिने तरफ की जो दंत है वो छोटा होना चाहिए और बाएं तरफ की जो दंत है वो बड़ा होना चाहिए, क्योंकि सीधा हाथ हमेशा शुभ के लिए बढ़ता है और दाहिने तरफ स्वर्ण की सूंड इसलिए होना चाहिए ताकि सदैव आपके घर में, आपके जीवन में गणपति जी की कृपा बनी रहे। राइट हैंड हमेशा शुभ का संकेत है, तो दाहिने तरफ होने से जीवन की जो भी बुराई है, समस्याएं हैं, विघ्न बाधा हैं, उसको गणेश जी हरण कर लेते हैं। और अब दंत की बात करें, दाहिना दंत बड़ा क्यों होना चाहिए? तो दाहिना दंत बड़ा होने से जीवन के जो भी विकार हैं, जो भी संघर्ष है, जो भी समस्या है, वह उसे गणेश जी दूर करते हैं। इसलिए दाहिने सूंड में अगर मोदक लिए हुए गणेश जी की प्रतिमा हो, सबसे उत्तम मानी जाती है।
अगर गलती से बाएं तरफ सूंड वाली अगर प्रतिमा घर पे आ जाए तो इसका क्या सॉल्यूशन होगा? क्या ये अशुभ माना जाता है?
नहीं, देखिए, दाहिने और बाएं बाएं तरफ दोनों तरफ ही स्वर्ण पूजनीय है, लेकिन सबसे उत्तम की जो बात की जा रही है वो दाहिना सबसे उत्तम माना जाता है। भगवान सर्व स्वरूप में ही उत्तम है। बस ये ध्यान रखना चाहिए, क्रोध अवस्था में प्रतिमा, किसी भी प्रकार की प्रतिमा को हमें क्रोध अवस्था में नहीं लाना चाहिए। सदैव जिस प्रतिमा को हम परचेज करते हैं, खरीदते हैं, उसमें दो तीन बातों का विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए। एक तो भगवान का जो चेहरा है वो खिला हुआ होना चाहिए, क्योंकि जैसी भावनाएं हमारे अंदर तभी आएगी किसी के लिए जब उसका सुंदर स्वरूप हो। अक्सर हम कहीं जाते हैं, कोई कुरूप व्यक्ति आ जाता है, उसको देख के हमारी मन जो है मलिन हो जाती है। कोई व्यक्ति बहुत कुरूप हो पर श्रृंगार उसका अच्छा हो, उसको देख के मन जो है मोह हो जाता है, बिल्कुल।
उसके चेहरे पे मुस्कान हो।
तो कहने का तात्पर्य ये है कि प्रतिमा जो भी आप लेके आए उसका जो चेहरा है वो खिला हुआ होना चाहिए, और दूसरा आशीर्वादात्मक हो, वह आशीर्वाद देते हुए हो। आजकल मार्केट में जो है लोग जो है नाना प्रकार की प्रतिमाओं का निर्माण करने लगे हैं। कोई राकेट पे बैठा दिया है गणेश जी को, है ना, तो किसी ने बाघ पे बैठा दिया है, तो कई नाना प्रकार के जैसे लोगों की भावनाएं अब लोग वैसे लेके आते हैं। और सबसे बड़ी बात, दुख की बड़ी बात है ये, जिस समय कोई घटना घट जाती है उस वर्ष उस घटना से संबंधित प्रतिमाओं को जो है प्रारूप दे दिया जाता है। ये सबसे गलत है। तो हम सभी को गणेश जी की प्रतिमा लेते समय विशेष रूप से ध्यान देना चाहिए कि उनका जो सवारी है चूहा, मुशक उनके साथ हो या वो फिर एक सिंपल आसन पे विराजमान हो।
तो इसमें खड़े गणेश जी या बैठे हुए गणेश जी,
बैठे हुए गणेश जी की प्रतिमा सबसे उत्तम मानी गई है क्योंकि वो विश्राम अवस्था में है। विश्राम अवस्था में कोई भी व्यक्ति बड़ा संतुष्ट मुद्रा में होकर बैठता है। विश्राम अवस्था मतलब संतुष्ट है और खड़ा है मतलब चिंतित है, परेशान है, किसी बड़े लंबे योजन की तैयारी कर रहा है। भाई खड़ा का मतलब हम या तो जाने के संकेत में है या किसी लंबे दूरी की तैयारी कर रहे हैं। तो ऐसे में विश्राम अवस्था में हो, बैठे हुए मुद्रा में हो, वो सबसे उत्तम है।
मूर्ति घर में लाने के बाद उसको कहाँ स्थापित करना चाहिए? कौन सी दिशा ऐसी है? क्योंकि आधे से ज़्यादा लोगों को ये पता नहीं कि मूर्ति घर में लेके आ गए, अब उनको जो कोना खाली लगता है या जो जगह खाली है वहीं पे प्रतिमा स्थापित कर देते हैं।
बहुत सुंदर सवाल है आपका। देखिए, प्रतिमा रखने का जो विधान है वो उत्तर या पूर्व दिशा में। हमारे यहाँ सनातन धर्म में उत्तर और पूर्व यानी नॉर्थ ईस्ट को सबसे शुद्ध और पवित्र स्थान बताया गया, यह देवताओं का स्थान है। तो हमें पूर्व या उत्तर दीवार पे भगवान की प्रतिमा को रखना चाहिए। वैसे तो कण कण में हमारे शास्त्र कहते हैं कण कण में भगवान विद्यमान है, चारों दसों दिशाएं ही उनकी है। लेकिन ये विशेष रूप से हमें ध्यान देना है, जब हम मूर्ति को पूर्व या उत्तर दिशा में रखेंगे तो हमारा मुख जो है पूर्वाभिमुख होगा। पूर्व के दीवार पर रखेंगे तो भगवान पश्चिमाभिमुख हो जाएंगे और हमारा मुख पूर्व की तरफ हो जाएगा। उत्तर दीवार पर रखेंगे तो भगवान का दक्षिण की तरफ हो जाएगा और हमारा उत्तर की तरफ हो जाएगा। पूजा का जो शुभ फल मिलता है वह पूर्वाभिमुख होके या उत्तराभिमुख होके प्राप्त होता है और भगवान का सभी दिशाओं में मुख हो चलेगा, लेकिन सबसे उत्तम पूर्व और उत्तर माना गया है दिशा। सबसे महत्वपूर्ण बात यह है जो सबको ध्यान रखने के लिए जरूरत है, गणेश जी की प्रतिमा आपके घर के मुख्य द्वार की तरफ नहीं होना चाहिए। क्यों? क्योंकि गणेश जी रिद्धि सिद्धि के दाता होते हैं और वो अपने साथ जब आते हैं तो सुख समृद्धि को लेकर आते हैं, रिद्धि सिद्धि को लेकर आते हैं। जब उनका मुख घर के बाहर की तरफ होगा तो यह रिद्धि सिद्धि जो भी सुख समृद्धि है वह सब उनकी एनर्जी बाहर की तरफ जाने लग जाएगी। आप पूजा करेंगे तो स्वाभाविक सी बात है कि जब आप पूजा उनकी करेंगे तो वह देख किसको रहे हैं? बाहर की तरफ देख रहे हैं, तो एनर्जी कहाँ की तरफ देंगे? बाहर की तरफ देंगे। इसलिए हमें विशेष रूप से ध्यान रखना है कि प्रतिमा जब भी हम रखें, गणेश जी की प्रतिमा रखते समय हम ये ध्यान रखें कि कहीं उनका मुख घर से बाहर की तरफ तो नहीं है, जो हमारा मुख्य द्वार है उसके तरफ तो नहीं है। ये बहुत ज़रूरी है इस बात का ध्यान देना।
तो इसमें अगर मैं कंक्लूड करूँ इस चीज़ को तो जो पूजा करेंगे उनका मुख पूर्व की तरफ होना चाहिए एंड भगवान जी का जो मुख है वो पश्चिम।
जी। जी बिल्कुल, पश्चिम की तरफ होना चाहिए। लेकिन ये भी ध्यान देना है कि भगवान का प्रतिमा, जैसे अक्सर किसी का घर पूर्वाभिमुख होगा, पूरब की तरफ उसका दरवाजा होगा, तो वो व्यक्ति जो है अपने घर में जब एंट्री करेगा तो पश्चिम की तरफ है। बहुत सारे लोगों का जो है मंदिर पश्चिम की तरफ होता है, पश्चिम दीवार पे रखा हो। अब वो ये सोचेंगे कि हम अपने मंदिर के आगे गणेश जी को रखें तो वहाँ क्या हो जाएगा, मुख बाहर की तरफ हो जाएगा, क्योंकि वो पूरब दीवार पे तो रख नहीं सकते। फिर उनका पीठ पीछ मंदिर होगा, उनका अपना मंदिर होगा जो दिनचर्या पूजा करते हैं, तो उन्हें वहाँ उत्तराभिमुख गणेश जी की प्रतिमा को स्थापित करना चाहिए, जिससे उनकी एनर्जी घर के अंदर बनी रहे।
एक सबसे इम्पोर्टेंट सवाल ये है कि जैसे अभी नॉर्मल हमारी दिनचर्या चल रही है, फिर Ganesh Chaturthi आते ही चीज़ें बदल जाती हैं।
जी। जी। बिल्कुल।
दस दिन, पाँच दिन, तीन दिन, जो भी वो समय रहता है, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो घर में नहीं करनी चाहिए जिससे हम चाहते तो हैं अच्छा करना लेकिन हमें पाप लगता है, तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जाने अनजाने?
जी। जी। जाने अनजाने में जो पाप हमसे हो जाती है।
हाँ,
जी देखिए, बहुत सुंदर सवाल है। जब भी हम घर में प्रतिमा रखते हैं या कोई भी शुभ कार्य करने को हम तैयार होते हैं तो सबसे पहले अपने मन की पवित्रता बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। मन पवित्र होगा तो अपने आप तन पवित्र हो जाएगा। घर की शुद्धि, पूजा पाठ क्या है, शुद्धता और पवित्रता का प्रतीक माना जाता है। जहाँ शुद्धता और पवित्रता का ध्यान रखा जाता है वहीं भगवान का वास होता है। और भगवान को सिर्फ भाव चाहिए, जो भी ये संसारिक वस्तुएं हम भगवान को अर्पण करते हैं वह उन्हें प्राप्त नहीं होता। प्राप्त क्या होता है, उनके माध्यम से हमारी भावनाएं, हमारी भाव, हमारी श्रद्धा उनको समर्पित होती है। तो हमें विशेष रूप से ये ध्यान देना है कि ब्रह्मचर्य का पालन जो बहुत बड़ी चीज़ है, दूसरा खान पान, और ये ब्रह्मचर्य का पालन तब संभव है जब आपका खान पान शुद्ध होगा, यानी कि तामसिक चीज़ों का परहेज करना चाहिए, लहसुन प्याज इन सब चीज़ों को त्याग देना चाहिए और एक दिन पूर्व से ही त्याग देना चाहिए। कल से हमें पूजा करना है तो आज हम बेहतर करेंगे तभी हमारा कल बेहतर हो सकता है। तो एक दिन पूर्व से तामसिक चीज़ों का परहेज करना चाहिए, मांस मदिरा लहसुन प्याज ये सब चीज़ें नहीं खाना चाहिए। ब्रह्मचर्य का पालन करना चाहिए, सेविंग नहीं करना चाहिए। अगर आप तीन दिन पाँच दिन सात दिन का संकल्पित लेके किसी कार्य को पूर्ण कर रहे हैं तो उसमें क्षौर कर्म भी नहीं करना चाहिए, किसी प्रकार का ना नाखून काटना चाहिए, ना शेविंग करना चाहिए, ना बाल कटिंग, या किसी प्रकार की क्षौर्य कर्म हमें नहीं करना चाहिए। और इसके अलावा गणेश जी जो है सेवक है, माता पिता के सबसे बड़े आराधक हैं। उन्होंने अपने माता पिता की आज्ञा के द्वारा जब दोनों भाइयों को, गणेश जी को और कार्तिक जी को आज्ञा दिया गया कि आप पूरे सृष्टि का भ्रमण करके आ जाइए, जो सबसे पहले आएगा वो हमारे सबसे प्रिय होंगे। तो ऐसे में गणेश जी जो है सबसे पहले क्या किए, माता पिता के ही चार परिक्रमा लगा लिए। तो ये हमें संकेत देता है यह पूजन, यह गणेश जी की पूजा, हमें यह संकेत मिलता है, इससे यह सीख मिलता है कि माता पिता से बड़ा इस सृष्टि पे कोई नहीं है। आप पूजन कर रहे हैं और आपके घर में आपके माता पिता अगर संतुष्ट नहीं आपसे, सुखी नहीं आपसे, तो गणेश जी की स्थापना करने से आपको कोई फायदा नहीं है, कोई लाभ नहीं है। तो गणेश जी की स्थापना करते हैं तो आपको ये विशेष रूप से ध्यान देना है कि बड़ों का मान सम्मान, बड़ों का रिस्पेक्ट और जो आसपास के लोग हैं उनके साथ आपका माहौल, खास करके उस दस दिन तो अच्छा हो, आजीवन अच्छा हो तो सबसे उत्तम है।
आमतौर पर एक सवाल ये होता है, जैसे घर में जो बच्चे होते हैं ना, वो काफ़ी एक्साइटेड होते हैं कि पाँच दिन, सात दिन, दस दिन जैसे बप्पा घर पे हैं, रोज़ शाम को आरती होती है, फिर अचानक उनको पता लगता है कि अब विसर्जन होगा।
हम्म। जी जी। जी जी। जी जी।
तो अ, सबसे पहले आप ये बताइए कि विसर्जन क्यों होता है, क्या का, क्या कारण है इसके पीछे?
ठीक है, चलिए, बहुत अच्छा सवाल है आपका। देखिए, विसर्जन का जो विसर्जन के पीछे की जो कहानी है वो ये है, हमारे शास्त्रों में पौराणिक कथाएं वर्णित हैं, सुनने को मिलता है, पढ़ने को मिलता है कि वेदव्यास जी गणेश से प्रार्थना किए कि हे गणेश जी, मुझे महाभारत आपके द्वारा लिखित चाहिए। तो गणेश जी ने कहा ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हम लिख देंगे। और वेदव्यास जी की बात को श्रवण करते हुए गणेश जी ने निरंतर दस दिन तक बिना विश्राम किए पूरी महाभारत लिख दिए। दसवें दिन किसी काम से जब वापस लौटते हैं वेदव्यास जी तो देखते हैं गणेश जी पूरे तप रहे होते हैं ना, पूरा उनकी शरीर जो है गर्म हो गई है। तो ऐसे अवस्था में गणेश जी से वह प्रार्थना करते हैं, गणेश जी आप स्नान कर लें, चलिए आपको मैं स्नान, वही उन्होंने ले जाके गणपति जी को गंगा जी में स्नान कराया। तो यही तब से प्रचलन चली आ रही है कि लोग जो है दस दिन बाद अनंत चतुर्दशी के दिन, गणेश चतुर्थी से दसवें दिन अनंत चतुर्दशी का पर्व होता है, जो भगवान विष्णु के लिए व्रत रखा जाता है। ऐसा माना जाता है कि अनंत चतुर्दशी के दिन गणपति जी को विसर्जन करने से अनंत गुना फल की प्राप्त होती है, फल प्राप्त होती है। इसलिए व्यक्ति को दस दिन का विधान शास्त्रों में गणपति जी को रखने का बताया गया। लेकिन अगर आपके पास समय का भाव है तो डेढ़ दिन, तीन दिन, एक दिन, पाँच दिन, सात दिन, इस तरीके से गणपति जी को भी आप घर में रख सकते हैं।
क्या अगर गणेश जी घर पे विराजमान हैं तो घर पे कोई ना कोई एक रहना चाहिए या फिर?
बिल्कुल, अतिथि कोई भी आए तो उसके ऊपर विशेष ध्यान देना चाहिए। और ये तो स्वयं हमारे रिद्धि सिद्धि के साथ आए हैं, हमारे सुख, हमें सुख देने के लिए आए हैं।
क्योंकि ये सवाल मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि आजकल शहरों में हस्बैंड वाइफ दोनों नौकरी करते हैं, पेरेंट्स हैं वो साथ में नहीं रहते हैं, तो उस समय एक ऐसा कन्फ्यूज़न होता है कि वो रखना तो चाहते हैं घर पे बप्पा को पाँच दिन, सात दिन, दस दिन, लेकिन मैनेज कैसे करें क्योंकि इतनी छुट्टियां तो कोई ऑफिस में देगा नहीं, तो उसका क्या अ, सॉल्यूशन है?
जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, हमने कहा भाव की प्रधानता है। वैसे शास्त्र मत यह है कि किसी एक व्यक्ति को वहाँ होना चाहिए। चलिए, जीविका चलाना है, कर्म करना है तो वो भी जरूरी है, लेकिन अगर आपके पास समय का भाव हो और आप चाहते हैं कि पूरे दस दिन गणेश जी को घर में रखें, तो मैंने कहा भाव की प्रधानता है। आप जब भी घर से बाहर निकलें तो यह बाबा से प्रार्थना करके जाएं, हे प्रभु मैं आपके साथ हूँ, हाँ आपके लिए हमने भोजन रखा है, आपके लिए हमने ये फ्रिज में ये सामान रख दिया है, ये आप समय से खा लीजिएगा, आप अपना ख्याल रखिएगा, और फिर हम अपने जीविका के निमित्त कार्य संपन्न करके जब मैं आऊँगा तो जो अवशेष सेवा बची होगी वो हम आपके लिए पूर्ण करेंगे। तो यह भावनाएं भगवान के साथ शेयर करके फिर आगे का वह कार्य कर सकता है, क्योंकि भाव की प्रधानता है तो यहाँ दोष नहीं लगेगा। अकारण बस, जैसे आप किसी शौक को पूरा करने के लिए घर छोड़ के जाते हैं, यह निंदनीय है, यह जो है अपराध है। जैसे होता है व्यक्ति क्या होता है, घर में भगवान को रख दिया और मौज मस्ती के लिए दोस्तों के साथ कहीं बाहर निकल गया, यह जो है परित्याज्य है। लेकिन आप अपने कर्म के लिए, अपनी जीविका के लिए जा रहे हैं तो यह निंदनीय नहीं है, और अपनी भावनाओं को भगवान के समक्ष शेयर करके आप जा सकते
एक सवाल ये आता है, अगर हम महिलाओं की बात करें, लेडीज़ की बात करें, छोटी सी फैमिली होती है एंड उसके अंदर मेन काम करने वाली लेडीज ही लेडी है, पीरियड्स के टाइम पे बहुत सारा ऐसा कन्फ्यूज़न होता है कि अब इस चीज़ को कैसे करें, हम क्या पूजा में शामिल हो सकते हैं, तो उसका क्या शास्त्रों में क्या बताया गया है?
हैं। जी जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, वैसे शुद्धता जो है सात दिन के बाद होता है शरीर का, एक अवस्था के बाद चार दिन के बाद भी शुद्धता दी गई है शास्त्रों में। तो कुछ ऐसे कार्य हैं जिनको वो चार दिन के बाद प्रारंभ कर सकती हैं, लेकिन एक अवस्था के बाद। और पूजा पाठ शुद्धता की चीज़ है, तो पीरियड के टाइम में खास करके स्त्रियों को पूजा पाठ से थोड़ी दूरी बना के रखनी चाहिए। उस समय बच्चों के द्वारा या अपने पति के द्वारा पूजन की जो भी विधि है वह उसे पालन करना चाहिए। सेम डे में अगर ये कहानी हो गया, जिस दिन हमें गणेश जी की स्थापना करना है और उस दिन अगर ये कहानी हो जाता है किसी व्यक्ति विशेष के साथ, तो वह पुरुष अपने स्त्री का, मतलब अपनी पत्नी की चुन्नी, दुपट्टा कुछ भी लेके बैठ सकते हैं, तो वो चीज़ें मान्य होगी, उसमें कोई दिक्कत नहीं।
कौन-कौन से ऐसे योग बन रहे हैं अभी Ganesh Chaturthi जैसे आ, आ रही है, तो
जी, सात सितंबर को Ganesh Chaturthi है, शनिवार दिन है। सर्वार्थ सिद्धि योग, रवि योग, ब्रह्म योग और इंद्र योग, इन चार योगों का निर्माण हो रहा है, जो कि बहुत ही उत्तम है।
वास्तु के हिसाब से अगर हम बात करें तो गणेश जी का क्या महत्व है?
जी देखिए, गणेश जी विघ्नों को हरने वाले हैं और विघ्न सभी प्रकार के, अब जिसका कार्य ही विघ्न को हरना और मंगल को करना, तो वह सभी नेगेटिव ऊर्जाओं को हरण कर लेते हैं। इसलिए हमने कहा नॉर्थ ईस्ट में अगर आप गणपति जी की स्थापना करते हैं तो वह नॉर्थ ईस्ट क्या है? ऊर्जा का संचार है। तो जब वही ऊर्जा का स्रोत है, भंडार है, और वहाँ अगर हम गणपति जी की स्थापना करके उनकी डेली पूजन करेंगे तो घर के कोने-कोने की जो वास्तु दोष है वह दूर।
जो लोग धन की इच्छा रखते हैं तो उनको Ganesh Chaturthi के समय क्या करना चाहिए?
जी, गणेश जी को अति प्रिय दुर्वा है। धन की प्राप्ति के लिए उन्हें डेली गणेश जी को 21 दुर्वा अवश्य चढ़ाना चाहिए।
तो ये दुर्वा चढ़ाते समय कोई मंत्र या कोई ऐसी चीज़ भी है या सिर्फ हम दुर्वा चढ़ा सकते हैं?
श्री गणेशाय नमः, ओम गं गणपतये नमः, इन सिंपल मंत्र से आप गणपति जी को सुंदर कोमल 21 दुर्वा उनको अर्पण करें।
श्री गणेशाय नमः।
ये ध्यान रहे दुर्वा चढ़ाते समय जो पंखुड़ी, उसकी जो पत्तियां हैं वो अपने तरफ होना चाहिए और जड़ वाला हिस्सा है वो गणेश जी के सूंड की तरफ होना चाहिए।
ऐसा क्यों होता है?
बहुत प्राचीन एक कथा है जो कि अनलासुर नामक एक दैत्य था। उस दैत्य के बुरे प्रभाव से पूरी सृष्टि मृत्यु लोक से आकाश लोक तक उसने अपना उत्पात मचा रखा था। अच्छा, उसे वरदान मिला था कि तुम्हें कोई किसी अस्त्र शस्त्र से मार नहीं सकता है, तो उसको और अहंकार हो गया था। जब उसे ऐसा वरदान मिल गया तो उसे अहंकार हो गया कि मुझे कोई मारने वाला है ही नहीं। तो ऐसे में देवताओं में हाहाकार मचा कि अब इसको कैसे मारा जाए। किसी को भी वह पराजय कर देता था, किसी को भी वो निंदित कर देता था। तो ऐसे में सभी जो देवतागण हैं भगवान शिव के पास एकत्रित हुए और भोले बाबा से प्रार्थना की, हे भोले बाबा, इसका आप ही कोई निदान निकालिए। फिर भोले बाबा ने गणेश जी से बोला कि हे गणपति, आप ही इसका कुछ उद्धार करो। तो गणेश जी ने युद्ध करते करते उसे निगल लिया। अब गणेश जी उसे निगल गए और निगल गए तो वो असुर था, पाप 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 प्रवृत्ति का व्यक्ति था। ऐसे में जब वह उनके पेट के अंदर गया तो जलन मचाने लग गया। उस जलन को शांत करने के लिए एक ऋषि के द्वारा उन्हें 21 अभिमंत्रित दुर्वा जो है दिया गया, जिसको खाने से उनके पेट की जलन शांत हुई।
ठंडक आई पेट में।
तभी से यह विधान जो है चलने लगा कि जो व्यक्ति गणपति जी को 21 दुर्वा चढ़ाएगा, उन्होंने 21 गांठ वाली दुर्वा उनको अर्पण किया था। जो व्यक्ति गणेश जी को 21 दुर्वा अर्पण करता उसके जीवन की सा, सारी परेशानी दूर हो जाती है, चाहे वह कैरियर से संबंधित हो, भाग्य से संबंधित हो, संतान से संबंधित हो, धन से संबंधित हो या कोई विशेष उसकी मनोइच्छा हो।